कैसे हो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके ही अपने YouTube channel friend of student में। आज के इस वीडियो लेक्चर में आप पढ़ेंगे exercise 16.1 प्रश्नावली 16.1 अध्याय है संख्याओं के साथ खेलना, Playing With Numbers, इसका क्वेश्चन नंबर सेवन। इस प्रश्नावली के एक से लेकर छः तक प्रश्न मैं आपको पढ़ा चुका हूं, लिंक मैंने इस वीडियो के लास्ट में दे दिया है, आप उन सवालों को भी देख सकते हैं। अगर आप इंग्लिश पढ़ना चाहते हैं तो friend of student English, friend of student English, इस चैनल पर आप इंग्लिश पढ़ सकते हैं। तो चलिए आज के इस लेक्चर को शुरू करते हैं। स्टूडेंट्स, इस प्रश्नावली में हमें दस सवाल दिए गए हैं। इनमें से कुछ सवाल हमारे जोड़ वाले हैं और कुछ सवाल हमारे गुणा वाले हैं। और इन सवालों में हमें इस तरह से ए बी सी इस तरह से कुछ अक्षर दिए गए हैं, इन अक्षरों के मान हमें इन सवालों में बताने हैं। तो चलिए प्रश्न नंबर सात को सॉल्व करते हैं। तो प्रश्न नंबर सात में हमें सवाल गुणा का दिया गया है और सवाल क्या है, ए बी गुणा छः, उत्तर मिल रहा है हमें बी बी बी, यानी यहाँ पर दो अक्षर हैं तो इसका मतलब है यहाँ पर कोई दो अंकों वाली संख्या है जिसको हम छः से गुणा कर रहे हैं, तो हमें यहाँ पर तीन अक्षर यानी तीन अंकों की संख्या प्राप्त हो रही है। इस सवाल में हमें ए और बी का मान ज्ञात करना है। तो जैसा कि आप जानते हैं ए और बी के मान हम क्या ले सकते हैं स्टूडेंट्स, जीरो से लेकर नौ तक कोई भी अंक ले सकते हैं। ठीक है, सवाल हमारा गुणा का है तो सबसे पहले हम छः से बी की गुणा करेंगे, यानी इस सवाल में सबसे पहले हम बी का मान ज्ञात करेंगे, फिर हम छः की ए से गुणा करेंगे, अर्थात बी का मान ज्ञात करने के बाद हम ए का मान ज्ञात करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम बी का मान ज्ञात कर लेते हैं। हमें शर्त क्या दे रखी है, छः गुणा बी, छः गुणा बी और उत्तर में हमें बी प्राप्त हो रहा है, यानी छः गुणा बी और उत्तर में हमें बी प्राप्त हो रहा है। <clears throat> हम यहाँ बी का मान ऐसा क्या रखें जिसकी छः से गुणा करें तो हमें उत्तर में भी वही मान प्राप्त हो जाए जो हम बी का ले रहे हैं। तो ऐसे कौन-कौन से अंक हैं जो हमारी शर्त को पूरा करते हैं, तो हम यहाँ पर बी के स्थान पर जीरो से लेकर नौ तक के अंकों को बारी-बारी से रखकर देखेंगे और चेक करेंगे कि कौन सा अंक इस शर्त को पूरा करता है। तो सबसे पहले हम यहाँ बी का मान जीरो रख लेते हैं, बी बराबर जीरो, यहाँ पर भी बी है तो बी बराबर जीरो, ठीक है, और इधर है गुणा में छः, तो यहाँ हमने गुणा में छः लिख लिया। अब इन दोनों की हमें गुणा करनी है और उत्तर हमें जीरो लाना है, तो छः गुणा जीरो क्या होता है, जीरो होता है। यानी जब हमने इसमें बी का मान जीरो रखा तो हमारा, हमारी ये जो शर्त है वो पूरी हो गई। तो इसका मतलब ये हो गया कि यहाँ पर बी के स्थान पर हम जीरो रख सकते हैं। ठीक है, आगे चेक करते हैं। <clears throat> बी के स्थान पर हम रख लेते हैं एक, ठीक है। यहाँ हमने बी के स्थान पर एक रखा, बराबर इधर भी हमारा बी है तो यहाँ पर भी हमें एक रखना है। इसको सॉल्व करेंगे तो छः कम छः होता है, एक नहीं होता है, यानी यहाँ पर हमें बी का मान छः प्राप्त हो रहा है और यहाँ बी का मान हमने एक लिया है। ये दोनों हमारे सेम नहीं हैं। अगर सेम नहीं है तो इसका मतलब ये हो गया कि हम यहाँ पर बी का मान एक नहीं ले सकते। अगर ऐसा करते हैं तो ये शर्त हमारी पूरी नहीं होती है, ठीक है, तो ये कैंसिल हो जाएगा। अब हम बी के स्थान पर दो रख कर देख लेते हैं, छः गुणा बी के स्थान पर दो, ठीक है, बराबर यहाँ पर भी बी है तो यहाँ पर भी हमने दो रख लिया। इसको सॉल्व करेंगे, छः गुणा दो कितना होता है, छः दूनी बारह, तो हम यहाँ बारह लिख लेंगे, ये हमारा बी हो जाएगा, ठीक है। और ये एक कहाँ जाएगा, ये हासिल में चला जाएगा इधर, ठीक है। जैसे हमने यहाँ बी का मान दो ले लिया तो छः दूनी बारह, बारह का दो और हासिल यहाँ एक चला जाएगा, तो यहाँ पर भी बी की वैल्यू दो हो जाएगी और यहाँ पर भी बी की वैल्यू दो हो जाएगी, ठीक है। क्लियर हो गई बात, ओके। तो यहाँ पर बी का दूसरा संभव मान दो है, यानी हम बी के स्थान पर अगर दो रखते हैं तो भी हमारी शर्त पूरी हो जाती है। इसी प्रकार से हम तीन को चेक करेंगे तो छः गुणा तीन, यहाँ हमने बी की वैल्यू क्या ली, तीन, तो बराबर में यहाँ पर भी हमें बी की वैल्यू तीन लेनी है, लेकिन छः तिया कितना होता है, अट्ठारह, ठीक है। अट्ठारह में हमें यहाँ पर आठ प्राप्त हो रहा है, होना प्राप्त क्या चाहिए, तीन, ठीक है, कितना प्राप्त होना चाहिए, तीन, क्योंकि यहाँ बी की वैल्यू क्या है, तीन, तो यहाँ पर भी बी की वैल्यू क्या आनी चाहिए थी, तीन, और एक हमारा हासिल में चला जाता, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, तो इसका मतलब ये हो गया कि इस सवाल में हम बी का मान तीन नहीं ले सकते। अगर ऐसा करते हैं तो हमारी ये शर्त पूरी नहीं होती है। आगे चेक करेंगे, तीन के बाद हम चार रखेंगे बी का मान, तो यहाँ छः गुणा यहाँ पर हम बी का मान चार रख लेते हैं, बराबर इधर भी बी है तो यहाँ पर भी हम चार रख लेते हैं, इसको गुणा करेंगे छः चौक चौबीस, तो यहाँ हम चौबीस लिख लेंगे, ये हमारा बी हो जाएगा, और ये दो जो है ना ये हासिल में यहाँ आ जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ चार बी की वैल्यू हो जाएगी और यहाँ पर भी बी की वैल्यू चार हो जाएगी। तो हमारा दूसरा बी का संभव मान यानी अगला बी का संभव मान क्या हो गया, चार, ठीक। आगे चेक करेंगे पाँच, पाँच अगर हम बी के स्थान पर रखते हैं तो हमारी शर्त पूरी नहीं होती है। जब हम छः रखेंगे बी के स्थान पर तो भी हमारी शर्त पूरी हो जाती है। छः गुणा में हम बी का मान छः रख लेते हैं और इधर भी हम बी का मान छः रख लेते हैं, तो छः छंग छत्तीस, ठीक है, ये हमारी बी की वैल्यूज हो जाएगी और ये तीन जो है ये यहाँ हासिल में चला जाएगा। तो इसका मतलब ये हो गया कि अगर हम बी का मान छः लेते हैं तो भी हमारी शर्त पूरी हो जाती है, लेकिन सात लेते हैं तो हमारी शर्त पूरी नहीं होती है। आठ लेते हैं अगर बी का मान तो भी शर्त हमारी पूरी हो जाती है, यानी छः गुणा आठ। यहाँ हमने b की वैल्यू आठ ली तो यहाँ पर भी हमें आठ लिख लेना है। इसको गुणा करेंगे तो क्या प्राप्त होगा, छः अट्ठे अड़तालीस, ठीक है। ये दोनों b हो जाएंगे और ये जो चार रहा ये हासिल में चला जाएगा। तो यहाँ पर हम b की वैल्यू आठ भी रख सकते हैं, लेकिन जब नौ, नौ को b के स्थान पर रखेंगे तो हमारी शर्त पूरी नहीं होती है। तो यहाँ हमने देखा b के संभव मान क्या क्या आ गए, यानी b के स्थान पर हम क्या क्या रख सकते हैं, जीरो, दो, चार, छः और आठ। तो यहाँ हम लिख लेते हैं b के संभव मान क्या क्या होंगे स्टूडेंट्स, जीरो कॉमा दो कॉमा चार कॉमा छः कॉमा आठ, ठीक है। यानी हम b के स्थान पर जीरो, दो, चार, छः और आठ इन चार पांच अंकों को ही रख सकते हैं, बाकी अंकों को हम नहीं रख सकते। अगर हम ऐसा करते हैं, इन अंकों के अलावा किसी और अंक को b के स्थान पर रखते हैं तो ये शर्त हमारी पूरी नहीं होती, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, बारी बारी से इन अंकों को चेक करेंगे b के स्थान पर रखकर कौन से अंक से हमारा ये सवाल सॉल्व हो जाता है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, b की वैल्यू जीरो रखते हैं। देखिए यहाँ हमारा b है तो यहाँ पर मैं b के स्थान पर जीरो लिख देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर b है तो यहाँ पर भी मैं जीरो लिखूंगा, यहाँ b है तो यहाँ पर भी जीरो लिखूंगा, यहाँ b है तो यहाँ पर भी मैं जीरो लिखूंगा। तो इस प्रकार से मुझे आंसर क्या मिला, जीरो जीरो जीरो, जबकि मुझे मिलना क्या चाहिए, तीन अंकों की कोई संख्या मिलनी चाहिए, तो ये संभव ही नहीं है। b का मान अगर हम जीरो इसमें रखते हैं तो हमारा ये सवाल सॉल्व नहीं होगा। आप कैसे भी चेक करके देख लें, ये सवाल सॉल्व नहीं हो सकता है। तो इसका मतलब ये हो गया कि यहाँ पर जो b का संभव मान जीरो है वो हम नहीं रख सकते, अगर रखते हैं तो हमारा सवाल सॉल्व नहीं होता है। तो हम क्या करें, अब b की वैल्यू हम इस सवाल में दो रख लेते हैं। क्या रख लेते हैं, दो। तो हमने यहाँ b का मान दो रख लिया, यहाँ पर b है यहाँ पर भी दो रख लिया, यहाँ पर भी दो रख लिया और यहाँ पर भी दो रख लिया, ठीक है। अब इसको सॉल्व करते हैं। अब हम ए बी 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 इनको नहीं लेंगे, केवल दो से गुणा करेंगे। छः दूनी बारह, बारह का दो, ठीक है, हासिल एक। यहाँ पर b की वैल्यू दो हो गई, यहाँ पर भी b की वैल्यू दो हो गई और हासिल का एक हमारा यहाँ चला गया। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, छः की और एक की गुणा करनी है, छः की और एक की गुणा करनी है। एक स्थान पर ऐसा अंक रखना है जिसकी छः से गुणा करें और उसमें एक जोड़ दें तो बाईस प्राप्त हो जाए। तो क्या ऐसा स्टूडेंट संभव है? छः की गुणा आप किसी भी अंक से कर लें, आंसर में आपको बाईस नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? छः की गुणा आप किसी से भी करेंगे तो आपको एक सम संख्या प्राप्त होगी, जैसे छः गुणा एक छः होगा। अब इसमें एक आपको जोड़ना है, एक जोड़ दिया तो क्या प्राप्त होगा, सात। यानी एक जोड़ने के बाद आपको एक विषम संख्या प्राप्त होगी, लेकिन यहां हमें कौन सी संख्या प्राप्त हो रही, सम संख्या। देखिए और देख लेते हैं, छह गुणा दो तो छह दूनी बारह, एक सम संख्या हो गई। इसमें हमें एक हासिल का जोड़ना है तो यहां हो जाएगा तेरह, ठीक है। इसी प्रकार से ए की वैल्यू अगर हम तीन ले लें तो छः तिया अट्ठारह और हासिल का एक इसमें जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा ये उन्नीस। तो आप चेक करेंगे तो पाएंगे कोई भी ऐसा अंक नहीं है जिसकी वैल्यू हम एक स्थान पर रख दें और हमें अपने इस उत्तर, इस प्रश्न का उत्तर या इस प्रश्न का हल प्राप्त हो जाए। तो इसका मतलब ये हो गया कि इस सवाल में हम b की वैल्यू दो भी नहीं रख सकते हैं, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, हमने जीरो चेक कर लिया, सवाल हमारा हल नहीं हुआ, दो चेक कर लिया, सवाल हल नहीं हुआ। अब हम चार को चेक करेंगे, अगर चार रखने पर भी सवाल सॉल्व नहीं होता है तो हम छः को रखेंगे, छः रखने पर भी नहीं होता तो हम आठ को रखेंगे, ठीक है। अगर हमारा चार रखने पर ही सवाल सॉल्व हो जाता है तो आगे के दो अंकों को हम चेक नहीं करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम b की वैल्यू चार रख लेते हैं, ठीक है। यहाँ हमने b का मान चार रख लिया, यहाँ पर भी हमने चार रख लिया, यहाँ b है तो यहाँ पर भी हमने चार रख लिया, यहाँ b है तो यहाँ पर भी हमने चार रख लिया। अब सवाल को सॉल्व करो, छः गुणा चार, छः चौक चौबीस, चौबीस का चार, हासिल के दो यहाँ आ गए, ठीक है। अब हमें छः और एक की गुणा करनी है। ए का मान ऐसा क्या लें जिसको हम छः से गुणा कर दें, क्या करें, छः से गुणा कर दें और उसमें दो जोड़ दें, जो भी गुणनफल आए उसमें दो जोड़ दें तो हमें चवालीस प्राप्त हो जाए। तो आप जीरो से लेकर नौ तक के अंकों को चेक करेंगे तो आप पाएंगे कि ए का केवल एक ही मान ऐसा है जो इस शर्त को पूरा करता है। तो यहां हम लिखेंगे ए का संभव मान, संभव मान बराबर सात। केवल सात ही एक ऐसा अंक है जो इस शर्त को पूरा करेगा। अगर मैं यहां पर ए के स्थान पर सात ले लूं तो छह सत्ते बयालीस, बयालीस और दो चवालीस, हमें अपना हल प्राप्त हो जाता है। तो यहां बी की वैल्यू क्या हो जाएगी चार और ए की वैल्यू क्या हो जाएगी सात। तो यहां हम लिखेंगे चरण में अपने कि, चलिए मैं चरण लिख देता हूं, ठीक है, आप उसे नोट कर लेना। तो स्टूडेंट्स आप चरण लिख लेंगे। सर्वप्रथम हम b का मान ज्ञात करते हैं। B के संभव मान जीरो कॉमा दो कॉमा चार कॉमा छः कॉमा आठ हैं। B बराबर चार रखने पर सवाल में दी गई शर्त पूरी हो जाती है। फिर हम a का मान ज्ञात करते हैं। A का संभव मान सात है। A बराबर सात रखने पर हमें अपने प्रश्न का हल प्राप्त हो जाता है। अतः a बराबर सात, b बराबर चार, यही हमारा आंसर है। देखिए यहाँ पर b का मान क्या प्राप्त हो रहा है हमें चार, यहाँ पर भी b का मान चार प्राप्त हो रहा है और a का मान सात, ठीक है। इस तरह से आप इस प्रश्न को सॉल्व करेंगे। अगर वीडियो लेक्चर आपको समझ में आया हो तो प्लीज़ लाइक कर दें। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत-बहुत धन्यवाद।